दोस्तों रिसेंटली ADANI GROUP की तरफ से एक बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। आप देख सकते हैं ठीक एक घंटे पहले यह न्यूज़ निकल कर आई है, जिसमें अंबुजा और एसीसी सीमेंट को यहां पर ADANI GROUP ने एक्वायर कर लिया है। जी हां दोस्तों, काफ़ी बड़ी न्यूज़ हमें ये देखने को मिल रही है और ये जो डील यहां पर कंप्लीट हुई है ये लगभग अस्सी हज़ार करोड़ रुपए में ये डील कंक्लूड होते हुए हमें देखने को मिल रही है। अभी तक हमें ये न्यूज़ सोर्सेज से देखने को मिल रही थी, लेकिन फाइनली ये न्यूज़ अब हमें ऑफिशियली आते हुए देखने को मिल रही है, जिससे कल के दिन हमें इन दोनों शेयर्स के अंदर UPPER CIRCUIT तक लगते हुए देखने को मिल सकता है। रिसेंटली अभी कुछ टाइम पहले का ही ये फोटो यहां पर निकल कर आ रहा है, जिसमें होलसिम और ADANI GROUP के चेयरमैन के बीच में हमें ये कोलैबोरेशंस देखने को मिल रहा है। चलिए अब मैं आपको कंप्लीट न्यूज की तरफ ले चलता हूं। आप देख सकते हैं ADANI GROUP win race to acquire Holcim India assets for 10.5 billion US dollar. तो यहां पर ADANI GROUP ने एसीसी सीमेंट और साथ ही साथ अंबुजा सीमेंट का इंडिया के अंदर जितना इनका स्टेक है उसे एक्वायर करने के लिए अपनी बिड लगाई थी, अपनी बोली लगाई थी और यहां पर ADANI GROUP की सबसे ज़्यादा बोली होने के कारण यहां पर जो स्टेक है वो ADANI GROUP के हाथ आ चुका है। आप देख सकते हैं ADANI GROUP has entered into an exclusive agreement to buy Swiss building material maker Holcim Limited India assets, Ambuja Cement and ACC Cement Limited. Two people with direct knowledge of the matter said. तो यहां पर अभी ये जो न्यूज़ है ये हमें ऑफिशियली आते हुए ADANI GROUP की तरफ से देखने को नहीं मिल रही है, लेकिन फाइनली अडानी ग्रुप्स की तरफ से भी अब बहुत जल्दी स्टेटमेंट आने वाला है, जिसमें कंपनी ने यानी कि ADANI GROUP में लगभग अस्सी हज़ार करोड़ रुपए में ये डील कंक्लूड करी है। जैसे कि आपको बताया कुछ टाइम पहले ही अडानी ग्रुप्स की तरफ से एक बड़ा स्टेटमेंट निकल कर आया था कि वो अपने बिजनेस को और ज़्यादा एक्सपांड करने वाले हैं और इंफ्रा के अंदर भी वो अपना फ्यूचर देख रहे हैं, जिस कारण से वो सीमेंट रिलेटेड कंपनियों को एक्वायर करने वाले हैं। तो इंडिया की दो दिग्गज कंपनी एसीसी सीमेंट और अंबुजा सीमेंट को ADANI GROUP ने यहां पर एक्वायर कर लिया है। आप देख सकते हैं the companies are expected to make an announcement soon. An open offer for the two Holcim owned cement makers listed on stock exchange in India. तो यहां पर ADANI GROUP ने एडिशनली थ्री, तीन से लेकर तीन दशमलव पाँच बिलियन यूएस डॉलर यहां पर खर्च किए हैं काय के लिए, एसीसी सीमेंट और अंबुजा सीमेंट को एक्वायर करने के लिए। तो यदि आपने भी अंबुजा सीमेंट के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो जहां लास्ट ट्रेडिंग सेशन में अंबुजा सीमेंट के अंदर हमें चार परसेंट की बड़ी गिरावट देखने को मिली थी और इसी के साथ पिछले एक साल में ये शेयर हमें पंद्रह परसेंट के मुनाफे पर देखने को मिल रहा है। लेकिन मैक्सिमम ईयर्स में इस कंपनी ने काफ़ी अच्छे रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दिए हैं, ऑलमोस्ट दो हज़ार परसेंट के रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दिए हैं।
लेकिन लास्ट ट्रेडिंग सेशन में हमें इस शेयर के अंदर जो चार परसेंट की गिरावट देखने को मिली, ये इनके क्वार्टर फोर के रिजल्ट को लेकर देखने को मिली थी। अंबुजा के जो रिजल्ट निकल कर आए थे, जिसमें कंपनी का profit year on year basis पर लगभग तीस परसेंट से डिक्लाइन हुआ था, जिस कारण से यहाँ पर हमें काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिल रही थी। लेकिन ओवरऑल आज के दिन जो न्यूज़ निकल कर आ रही है वो इस शेयर्स के अंदर कल के दिन UPPER CIRCUIT तक का भी काम कर सकती है। वहीं अगर आपने अंबुजा सीमेंट के साथ में एसीसी लिमिटेड के अंदर भी इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में इस शेयर के अंदर भी हमें साढ़े तीन परसेंट की गिरावट देखने को मिली थी। लेकिन एसीसी सीमेंट ने भी अपने इन्वेस्टर्स को लॉन्ग टर्म में लगभग तेईस सौ परसेंट से भी ज़्यादा के रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दिए हैं। तो यहाँ पर भी अगर आपने खरीदारी कर रखी है तो अब आप लॉस में अपनी पोजीशंस को स्क्वायर अप बिल्कुल भी मत करिएगा, क्योंकि यहाँ पर भी अब हमें काफ़ी अच्छी तेज़ी आते हुए देखने को मिल सकती है। हालांकि एसीसी सीमेंट के भी फाइनेंशियल नंबर्स में हमें काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिल रही है। एसीसी सीमेंट का भी profit year on year basis base, basis पर लगभग तीस परसेंट से डिक्लाइन हुआ है। लेकिन ADANI GROUP के एक्वायर करने के बाद में अब नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर के रिजल्ट हमें पूरी तरीके से चेंज होते हुए देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि रिसेंटली आपको पता है कि अडानी ग्रुप्स की जितनी भी लिस्टेड कंपनियां हैं जिनके फाइनेंशियल रिजल्ट यहां पर डिक्लेयर हो चुके हैं, नंबर्स बहुत ही शानदार निकल कर आए हैं, जिस कारण से यहां पर माना जा रहा है कि एसीसी सीमेंट और अंबुजा सीमेंट के भी अब दिन बदलने वाले हैं। तो यदि आपने यहां पर खरीदारी कर रखी है तो यहां पर आप अपनी पोजीशंस को होल्ड करते हुए चल सकते हैं। और अगर आप इंट्राडे सेशंस में किन्हीं दो MULTIBAGGER STOCKS को पिक करना चाहते हैं जहां पर वॉलेटिलिटी आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल सकती है, तो अंबुजा सीमेंट और एसीसी सीमेंट के ऊपर भी आप नज़र बनाए रख सकते हैं। तो उम्मीद है आपको एक क्विक अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अगर आपने अभी तक हमारे ऑफिशियल Telegram Channel Bazar Ki Khabar को ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Thank you for watching, have a nice day.